प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना में नए किसानों के लिए बहुत बड़ा बदलाव है वो पीएम किसान योजना में किया गया है। अगर कोई नया किसान आवेदन करता है तो उसको पहले अपनी ज़मीन की डिटेल देनी होती है, अपनी पर्सनल डिटेल देनी होती है, अपने डॉक्यूमेंट्स और जमा कराने होते हैं ऑनलाइन फॉर्म में, उसके बाद इस योजना का वो हकदार बनता है। तो यहाँ पर उस ज़मीन की डिटेल को लेकर एक बहुत बड़ा बदलाव किया गया है। आप सभी को पता है कि पीएम किसान योजना का पहले जब ऑनलाइन फॉर्म भरा जाता था उस समय किसान को सिर्फ अपनी ज़मीन की डिटेल देनी होती थी, इतनी हेक्टेयर मेरे पास ज़मीन है, इतना एरिया है, यह मेरे ज़मीन का जो नंबर है। तीन चीज़ देने के बाद उसका सारा काम कंप्लीट हो जाता था। किसान को सिर्फ अपनी ज़मीन का जो खसरा नंबर, खाता नंबर और अपनी हेक्टेयर में ज़मीन बतानी होती थी, तीन ही ऑप्शन दिए जाते थे। लेकिन अब किसान को यहाँ पर तीन ऑप्शन नहीं बल्कि छः ऑप्शन मिलने लगे हैं। यहाँ पर किसान को अपने खाता नंबर, खसरा नंबर और अपनी हेक्टेयर में ज़मीन बतानी होती है और किसान को यह भी बताना होगा कि आपकी ज़मीन कितनी पुरानी है, यानी 2019 से पहले की है या फिर बाद की है। अगर आपको ज़मीन किस प्रकार से मिली है, आपको ट्रांसफ़र वाली डिटेल भी देनी होगी। यहाँ पर आपको लैंड ट्रांसफ़र डिटेल भी देनी होगी और यहाँ पर लैंड डाटा वेस्टिंग और आपकी दिनांक भी देनी होगी, किस दिन आपके नाम ज़मीन हुई है। ये बहुत ज़रूरी अपडेट है, वो सभी किसानों को यहाँ पर ये जानकारी डालनी होगी। और पीएम किसान योजना की गाइडलाइन में भी है, अपडेट हो चुका है, वो आपको गाइडलाइन में आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊँगा। ये सभी किसानों को जानना बहुत ही अनिवार्य है, वरना अगर आप पीएम किसान योजना में आवेदन कर देते हैं बिना किसी जानकारी के, तो अभी आप सभी को पता है कि पीएम किसान योजना में पैसे वापस भी लिए जा रहे हैं। और गाइडलाइन में भी ये लिखा गया है कि अगर आप किसी गलत तरीके से फॉर्म अप्लाई कर देते हैं तो आप सभी के पैसे भी वापस लिए जाएंगे। और पैसे वापस लेने का ऑप्शन भी आ चुका है, अब किसान पैसे वापस भी कर रहे हैं। तो यहाँ पर पहले मैं आपको गाइडलाइन जो अपडेट की गई है, नई गाइडलाइन जो नए किसानों के लिए जारी हुई है, वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर मैंने pm kisan samman nidhi yojana की गाइडलाइन ओपन कर ली है और यहाँ पर आप देख सकते हैं जो किसान गलत डिटेल दे देता है, यानी what will be happen the beneficiary given incorrect declaration, यानी कोई गलत जानकारी देकर आवेदन कर देता है अपनी ज़मीन की या फिर कोई और जानकारी गलत दे देता है फिर आवेदन कर देता, तो इन केस क्या होगा, तो in case the declaration incorrect declaration beneficiary shall be the liable recover of the transaction instalment finance instalment, यानी जो भी पैसा दिया गया है वो वापस होगा। और ओरिजिनल पेंशन एक्शन पर लो, यानी आपका जो भी पीएम किसान योजना का गलत फ़ायदा ले चुका है तो पहले तो पैसे वापस होंगे, उसके बाद उस किसान को दंड भी दिया जा सकता है। जो भी जो उसका केस बनता है, जो भी लो है उसके हिसाब से उसको दंड भी दिया जाएगा। मैं आपको बता देता हूँ पीएम किसान योजना की ऑनलाइन फॉर्म को अपडेट किया गया है। वहाँ पर आपको ज़मीन की डिटेल देनी होगी, ज़मीन पुरानी है 2019 से 2019 के बाद की है या फिर पहले की है, वो भी आपको डालना होगा। ज़मीन आपके ट्रांसफ़र हुई उसकी डेट भी देनी होगी और आपको ज़मीन ट्रांसफ़र की डिटेल भी देनी होगी। तो इन केस यहाँ पर जो अपडेट किया गया है वो यहाँ पर आप देख सकते हैं। यहाँ पर साफ साफ लिखा गया है कि अगर आपके पास 2019 से पहले की ज़मीन है तो आप इस योजना में आवेदन कर सकते हैं, लेकिन इन केस अगर दो के बाद की ज़मीन है तो यहाँ पर आप सिर्फ और सिर्फ एक ही ऑप्शन आपके पास बचता है कि आपका जो भूमि स्वामित्व यानी आपका जो परिवार का मुख्य है, अगर उसके नाम 2019 से पहले ज़मीन थी, अगर मुख्य की मृत्यु हो जाती है तो मृत्यु होने के बाद उसके जो बच्चे होते हैं, उसके जो बेटे होते हैं, उनको जो ज़मीन मिलती है, यानी उनके बेटों को सिर्फ हक होता है कि वो पीएम किसान योजना में आवेदन करके फ़ायदा ले सकते हैं। बाकी अगर आप ज़मीन खरीदते हैं या फिर और तरीके से अगर आपके पास ज़मीन कोई 2019 के बाद आ जाती है तो वह किसान आवेदन नहीं कर सकता है। आपको पाँच वर्ष पुरानी ज़मीन होनी चाहिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपके साथ एक ही ऑप्शन बचता है कि अगर भूमि स्वामित्व वाला व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है तो उसके जो उत्तरदायी होते हैं वो इस योजना में आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पर इस गाइडलाइन को आप अच्छी तरह से पढ़ सकते हैं। ये जो मैं आपको एक्सप्लेन करके बता रहा हूँ, ये नई अपडेट है, वो नए गाइडलाइन है वो जारी की गई है। इसमें यही लिखा गया है कि पीएम किसान योजना के वही किसान आवेदन कर सकते हैं जो 2019 के बाद अगर भूमि स्वामित्व वाला व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है तो उसके जो बेटे होते हैं यानी उत्तरदायी होते हैं वो इस योजना में आवेदन कर सकते हैं। और दूसरा तरीका यहाँ पर होता है कि आप किसी से भूमि खरीद लेते हैं और या फिर अगर आपका जो ओनर है वो ओनर जीवित है, ओनर जीवित होने से पहले अगर आप अपने नाम ज़मीन करवा लेते हैं तो उसमें उस केस में आपको क्या करना होगा, उस केस में आप पीएम किसान योजना का पाँच ईयर तक आप लाभ नहीं ले पाओगे। यहाँ पर साफ साफ कहा गया है कि एक दो दो हज़ार उन्नीस के बाद की ज़मीन में आप आवेदन नहीं कर सकते हैं। यहाँ पर आपको आवेदन सिर्फ पहले के में करना है। फाइव ईयर आपको कुछ भी नहीं करना होगा, फाइव ईयर के बाद आवेदन कर सकते हैं। एक दो दो हज़ार उन्नीस से पहले की ज़मीन है तो आवेदन कर सकते हैं। आवेदन सिर्फ वही कर सकता है जो ओनरशिप वाला व्यक्ति अगर मर जाता है, मृत्यु हो जाती है और उसके बाद के जो उत्तरदायी होते हैं वो इस योजना में आवेदन करके फ़ायदा ले सकते हैं। बाकी अगर आप कहीं से ट्रांसफ़र ज़मीन होती है या फिर ख़रीदते हैं, जो भी आपकी ज़मीन का जो ज़रिया होता है, अगर आपके पास ज़मीन बाद में आ जाती है तो उसमें आप फाइव ईयर आपको वेट करना होगा, उसके बाद आप आवेदन कर सकते हैं। वरना आपको अपने तहसील के या फिर जो ज़िले के अधिकारी होते हैं वो आपके फॉर्म को रिजेक्ट कर देंगे।
नई गाइडलाइन जो पीएम किसान योजना की ऑनलाइन फॉर्म को लेकर आ चुकी है, आप इसे पढ़ भी सकते हैं, लिंक इन डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और यहाँ पर आपको इस ऑनलाइन फॉर्म में जो नए ऑप्शन है, यहाँ पर आपको क्या डालना है इसके लिए मैं कंप्लीट वीडियो अगले वीडियो में दे दूंगा। यहाँ पर आपको स्टेप बाय स्टेप बता दूंगा। चैनल सब्सक्राइब जरूर करना, अगर आपको अपडेट अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना। धन्यवाद, किसान पे मिलते हैं अगले वीडियो में।